हेलो दोस्तों, आज देखने वाले हैं कि अगर आपको किसी भी पीडीएफ फ़ाइल को रिड्यूस करना है और उसकी साइज़ कम करनी है तो किस प्रकार करेंगे। तो टाइप करना है पीडीएफ कंप्रेसर, उसके बाद आपको क्या करना पड़ेगा, एंटर मारना पड़ेगा। एंटर मारने के बाद आपको I love PDF और स्मॉल पीडीएफ, ये दोनों भी अच्छे सॉफ्टवेयर है आपके पीडीएफ फ़ाइल को रिड्यूस करने के लिए, उसको, उसके साइज़ को कम करने के लिए। तो सबसे पहले हम I love PDF पे क्लिक करेंगे, ये पहले वाला जो लिंक है। क्लिक करने के बाद आपको इधर दिखाई दे रहा होगा सेलेक्ट पीडीएफ फ़ाइल, तो इधर से आपको पीडीएफ फ़ाइल को सेलेक्ट करना है। तो आपको जो भी पीडीएफ फ़ाइल आपको ये करनी है उसको क्या करना है, आपको सेलेक्ट करना है। तो मैं क्या करूँगा, इधर मैं जो भी मेरी फाइल है उसको मैं सेलेक्ट करूँगा, उसमें जो भी मेरी फाइल होगी उसको मैं सेलेक्ट करूँ। अब ये मैं अपनी एसएससी मार्कशीट को क्या करूँगा, उसकी साइज़ को रिड्यूस करूँगा। उसकी साइज़ है थ्री सेवेंटी नाइन के बी। जब मैं, जब भी इसको मैं, अगर मेरे को उसकी साइज़ बहुत ज़्यादा कम नहीं करनी है तो मैं क्या करूँगा, उसको इधर ही क्लिक करने दूँगा, रिकमेंडेड कंप्रेशन। और अगर मुझे थोड़ा बहुत कम करनी है तो मैं लेस कंप्रेशन, और मुझे मीडियम में उसको कंप्रेस करना है तो मैं रिकमेंडेड कंप्रेशन पे ही क्लिक करूँगा। अगर मुझको उसको सबसे कम साइज़ में करना है तो मैं एक्सट्रीम कंप्रेशन के ऊपर क्लिक करूँगा। तो मैं अभी मेरे को मीडियम साइज़ में उसको क्या करना है, कम करना है, तो इसलिए मैं रिकमेंडेड कंप्रेशन पे ऊपर क्लिक करूँगा। तो कॉम्प्रेस पीडीएफ के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक कर, क्लिक करने के बाद देखो 379 केबी की थी वो 232 केबी में कन्वर्ट हो गई। तो सेम अगर आपको उसको बहुत ज़्यादा कॉम्प्रेस करना है तो आप क्या कर सकते हैं, उसमें दूसरा वाला ऑप्शन भी चूज़ कर सकते हैं। तो इधर से ले लिया मैंने एसएससी मार्कशीट। उसके बाद इसमें अगर हमने एक्सट्रीम कॉम्प्रेशन लगाया तो इसकी साइज़ उससे भी कम होती है। तो देखो 66.29 केबी। तो इस प्रकार से आप किसी भी पीडीएफ फाइल को रिड्यूस कर सकते हैं, उसके साइज़ को रिड्यूस कर सकते हैं।